Negative externalities are costs on third parties as a result of the actions of a separate agent.
There are no subtractions and divisions in our mind. There is only addition and multiplication.
I know you came here to have better thoughts, not no thoughts, right?
तो दोस्त आइडेंटिफाई कर लिया नेगेटिव लोग कौन है कौन नहीं है हमारे पूरे सर्कल में। अब ये सवाल आ जाता है इनको हटाएं कैसे, ठीक है, कि कैसे इनसे दूर होएं, कैसे ये नेगेटिव एनर्जी को धीरे धीरे करके निपटाया जाए, उसके बारे में बात कर लेंगे अब यहाँ पे। और स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है जिसको हम फॉलो करेंगे, और स्टेप बाय स्टेप भी नहीं बट तीन चार अलग अलग तरीके के स्टेप्स हैं जो हम यहाँ पे सीखेंगे। बट एक सबसे पहले ओवर आर्चिंग थीम ये है यार कि हमें ना किसी को जज नहीं करना है, क्योंकि यार कोई अगर तुम्हें हर्ट कर रहा है ना, बहुत ज़्यादा लाइकली चांसेस है वो खुद हर्ट है। जैसे हमने पहले बात करा तीन कोर इमोशनल नीड्स उसकी फुलफिल नहीं हो पा रही है, तो किसी को भी जज नहीं करेंगे, बस हम उसे न्यूट्रलाइज कर देंगे या फिर हम उसे रिवर्स कर देंगे कि या तो उस नेगेटिव एनर्जी को कम कर दिया या फिर उसको पूरा उठा के पलट ही दिया पॉजिटिव एनर्जी में। तो तीन चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। पहला है become an objective observer and don't be a saviour. मतलब क्या है, दूर से बैठ के ना बस ऑब्जेक्टिवली देखना है, अपना ओपिनियन घुसेड़ना ही नहीं है, उसमें सब्जेक्टिव लाना ही नहीं है बीच में, ऑब्जेक्टिविटी से। अच्छा इसने ऐसा किया, ये ये मेंटल नोट्स बना लूँ, फिजिकल नोट्स बना लूँ। और जो एक चुल होती है ना बीच में कूदने की, यार मैं बताता हूँ ये कैसे सही होना चाहिए। अबे साले, पहली बात तू कौन सा ज्ञानी इंसान है, जिंदगी में क्या उखाड़ दिया, या तो तुमने पचास किताबें उस पर पढ़ ली हो या जिंदगी में खुद इतनी चीज़ें देख ली हैं कि तुम उसको बता पा रहे हो, जो नाइन्टी नाइन परसेंट नहीं होता। तो अननेसेसरी ना सेवियर मत बनो। ये वो बात हो गई, तुमने देखा पानी में कोई डूब रहा है, तुम कूद गए मैं बचाऊंगा, और साले खुद तैरना आता नहीं, अब वो तो फंसा ही हुआ है, तुम भी फंस गए और दोनों जाके मर जा रहे हो। रादर क्या करना था, जाके साला लाइफ गार्ड को बुला के लाना था जो उसे बचा सके, ठीक है। तो समझना है मेरे को वो चीज़ आती भी नहीं आती है। और कई बार ना ये अल्फा मेल वाली जो चीज़ निकल के आती है, मैस्कुलिनिटी, हमें लगता है हमें ही दुनिया को बचाना है, अबे नहीं होता यार वो। तो शांत हो जाओ, पहले एक्सपर्टीज ग्रो कर लेते हैं, फिर उस चीज़ पे आएंगे, ठीक है। और दलाई लामा जैसे कहते हैं ना, if you can then help others, if you can not do that at least do not harm them. कई बार हम ना ज्ञान देने पहुंच जाते हैं, अबे यार वो लड़की तेरे को छोड़ गई, अबे यार कोई नहीं, वो तो ऐसी थी, वो तो वैसी थी। अबे तेरे को पता क्या है सिचुएशन के बारे में, तू है कौन ये बोलने वाला, वो सोच लो, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव ऑब्जर्वर बनना है, सेवियर नहीं बनना, पहला स्टेप तो ये है। उससे क्या हमें पता चल जाएगा सब कुछ। सेकंड स्टेप क्या करेंगे, back slowly away and allocate time, ठीक है। स्लोली अवे का मतलब क्या है, हम क्या करते हैं कई बार आधी चीज़ें तो हटा देते हैं। मेरा ब्रेकअप हुआ इमोशनली तो मैं अब उसे ज़िंदगी से निकाल चुका हूँ, फिजिकली सब कुछ वहाँ पे है, रोज़ इंस्टाग्राम पे इंसान दिख रहा है, उसके फिजिकल गिफ्ट जो उसने मुझे दिए सब कुछ है मेरे पास। जब तक ये ट्रिगर तुम ज़िंदगी से नहीं निकालोगे ना, कहीं ना कहीं I take back us to that emotional front, कहीं ना कहीं वो यादें जुड़ी रहेंगी। तो सब कुछ हटा देना। और मार्केटिंग अगर किसी ने पढ़ी है तो ट्रिगर्स पड़े होंगे यार, छोटी छोटी चीज़ें तुम ट्रिगर हो जाते हो, वो रखने ही नहीं है, सब कुछ हटा ही डालो।
अब इसमें सवाल ये आता है कि shivansh फैमिली के साथ तो ये नहीं कर सकते, अगर मेरी फैमिली में कोई टॉक्सिक इंसान है मैं उसको कैसे हटाऊँ? वो तो इंसान मेरी फैमिली में रहेगा ना, मैं अपनी फैमिली से तो लड़ाई नहीं कर सकता। तो अगर तुम रिमूव नहीं कर सकते ना किसी इंसान को, तो उसे रेगुलेट करते हैं कि मैं अपना टाइम कितना दूंगा उस इंसान को, ठीक है। और मैं एक एग्जांपल दे देता हूँ यहाँ पे, तुम्हें समझ में आएगा। यार तुम में से कोई कभी घर पे पी के आया है, और खासकर ऐसे घर में जहाँ पे तुम्हारे घर वालों को बिल्कुल पसंद नहीं है, ठीक है, मेरे को एक बार कमेंट करके बताना, एक बहुत रिलेटेबल स्टोरी, मतलब एक क्या बहुत रिलेटेबल स्टोरीज है। बट मैं क्या करता हूँ ऐसे केस में, मेरी ना फटती बहुत है अपने घर वालों से, क्योंकि इज्जत इतनी ज़्यादा है, फटती है, मुझे पता है उन्हें ये बिल्कुल पसंद नहीं और मुझे पता ही नहीं करना चाहिए, but once in a while साल में शायद एक बार वो गलती हो जाती है। तो उस दिन मैं क्या करता हूँ, खासकर जब रात को फट चुका है, पता चल गया घर वालों को, चिल्ला लिए हैं, मारपीट हो गया सब कुछ, ठीक है। अब सुबह सुबह मैं क्या करता हूँ, मैं साला उठता ही नहीं हूँ। खासकर जिस दिन पी के आओ ना, सुबह साला आठ बजे नींद खुल जाती है, नॉर्मल बारह बजे भी नहीं खुलेगी। अब ना मैं तीन घंटा वेट कर रहा हूँ कि जब तक मेरे पापा चले नहीं जाएंगे ना बिजनेस पे, तब तक मैं उठूंगा ही नहीं। ज़बरदस्ती तीन घंटा खाली लेटा रहूँगा, फ़ोन भी नहीं चला सकता, क्योंकि उनको लगना चाहिए मैं सो रहा हूँ। क्योंकि सोते हुए बच्चे को ना कहीं ना कहीं वो वो ममता आ जाती है कि यार उठाना नहीं है, ठीक है। शाम को मैं क्या करता हूँ, जब पापा घर आने वाले होते हैं ना, उससे एक डेढ़ घंटा पहले भाग लेता हूँ। कहीं ना कहीं कुछ काम के बहाने से मैं यहाँ जा रहा हूँ, मैं वहाँ जा रहा हूँ, मैं निकल लेता हूँ। और मैं तब वापस आता हूँ जब वो खाना खा के सोने जा चुके हैं, क्योंकि मेरी फट इतनी रही है, मैं फेस ही नहीं करना चाहता, ठीक है। मैं ये एग्जाम्पल क्यों दे रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा कि डैड नेगेटिव है उनके साथ टाइम रेगुलेट करना है, मैं कह रहा हूँ कि मैंने गलती करी है और मैं अपने आप को बचाने के लिए अगर ये कर सकता हूँ, तो अगर कोई इंसान मेरे घर में टॉक्सिक है, मैं उससे भी तो बच सकता हूँ ना, वहाँ भी तो टाइम रेगुलेट कर सकता हूँ कि ठीक है मैं दिख भी रहा हूँ, उनके साथ बैठ भी रहा हूँ, उन्हें ऐसा भी ना लगे कि मैंने बिल्कुल अवॉइड कर दिया वो जो भी इंसान है घर में ऐसा टॉक्सिक, चाहे वो चाचा है, भाई है, दोस्त है, कुछ भी है। बट मैंने अपना टाइम कम भी कर दिया और उस टाइम को भी मैं रेगुलेट कर रहा हूँ कि मैं उसको कैसे स्पेंड कर रहा हूँ और उसकी कितनी नेगेटिव एनर्जी अपने ऊपर ले रहा हूँ। और थर्ड प्रिंसिपल जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ट्वेंटी फाइव सेवेंटी फाइव principle. ये प्रिंसिपल क्या कहता है कि अगर मेरी ज़िंदगी में एक नेगेटिव इंसान है ना, तो मेरे पास तीन पॉजिटिव इंसान होने चाहिए। अब इसका मतलब ये नहीं है कि मैं हर किसी को नेगेटिव पॉजिटिव में लेबल करते जाऊंगा, बट मैं एनर्जीज की बात करूँ कि अगर मैं twenty five percent time negative energy consume कर रहा हूँ, तो सेवेंटी फाइव परसेंट टाइम मेरे को पॉजिटिव एनर्जी कंज्यूम करनी है ताकि मैं उसे ऑफसेट कर सकूँ। कि अगर कुछ लोग मेरे आगे बैठ के गॉसिप कर रहे हैं और लोगों को गाली दे रहे हैं, तो उतना ही टाइम, उससे तीन गुना टाइम मेरे को ऐसे लोगों के साथ लगाना है जो लोगों के बारे में अच्छी बातें करते हो, जो करियर्स के बारे में, एम्बिशंस के बारे में, आइडियाज़ के बारे में बात करते हो, ज़िंदगी में क्या उखाड़ना है, क्या पैसे कमाने हैं, कैसे पीस अचीव करनी है, उसके बारे में बात करते हो, ठीक है। तो तीन अपलिफ्टिंग लोग एक नेगेटिव इंसान के लिए बहुत होता है। और ये तीनों चीज़ें हम करके ना नेगेटिव एनर्जी, कम से कम एक्सटर्नल नेगेटिविटी को दूर कर सकते हैं। और जो इंटरनल नेगेटिविटी वाला पॉइंट है कि यार ठीक है बाहर के लोग तो हटा दिए, पर खुद से तो मैं जैसा बन चुका हूँ उसको भी तो सही करना है ना। कि बाहर के लोग अगर मैंने अच्छे लोग भर भी लिए, बट मैं खुद ही वो नेगेटिव इंसान हूँ जिसको मैं दुनिया से हटाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो ये भी अच्छे लोग तो मेरे दूर से भाग जाएंगे। तो उसके बारे में अगली वीडियो।